आज मैं आप लोगों को एक ऐसा चैप्टर समझाने जा रहा हूँ जो मुसली लोगों को कभी ना कभी प्रॉब्लमाटिक सिचुएशन देता है बच यह चैप्टर आप लोगों के लिए काफ़ी फायदे मनते हैं और मैं बहुत ही इजी वे में इसको समझा होना तो जैसा कि चैप्टर है और चैप्टर का नाम मैं आपको बोलूँ तो यह चैप्टर है कैमिकल चैप्टर है कैमिकल रियक्शन और इक्वेशन केहने का यह मतलब है कि किसी भी चीज़ की रियक्शन और उसकी इक्वेशन से मतलब होता है कैमिकल रियक्शन और इक्वेशन अब बात आती है कि कैमिकल रियक्शन क्या चीज़ तो भाई मेरे हिसाब से यह एक प्रोसेस है जिसमें की फॉर्म होता है एक न्यू सब्स्टेंस विद न्यू प्रोपर्टीज न्यू सब्स्टेंस फॉर्म होता है न्यू प्रोपर्टीज के साथ ठीक है तो कैमिकल रियक्शन एक तरह का प्रोसेस है जिसमें फॉर्म होता है न्यू सब्स्टेंस विद न्यू प्रोपर्टीज अब वो रियक्शन चाहे मिल्क का कि खट्टा हो ना हो चिक आप उसको लेफ्ट ओवर कर दो समर में और मिल्क थोड़े दिन देर बाद खट्टा हो जाएगा चाहे आइरन पे रेस्टिंग का होना हो चाहे किसी भी चीज जैसे कि आप फ्रूट्स का ले लो या किसी भी चीज का फर्मेंटेशन होना हो और चाहे यह बर्निंग ओफ कैंडल हो या यूज ओफ फॉसिल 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 तो बही कैमिकल रियक्शन एक तरह का प्रोसेस है जिससे कोई नया सबस्टेंस फॉर्म होता है नई प्रॉपरटीज के साथ और मिल्क जैसे की एक्जामपल के तरह मैंने बताया शोर हो सकता है यह सारी चीज़ें हो सकती है अब जड़ा सब कैरेक्टरिस्टिक इसकी जान लेते हैं कैरेक्टरिस्टिक इस तरह के कोईश्टिन साते हैं कि कभी कैरेक्टरिस्टिक क्या पूछी जा सकती है तो बहुत जो कैमिकल चेंज होता है इसमें जो नया सबस्टेंस फ्रॉम होता है इनकी प्रॉपर्टीज डिफ्रेंट होती है मींस जो न्यू सबस्टेंस होगा मं इसकी जो प्रॉपर्टी होगी वो डिफ्रेंट होगी है त्विफ्रेंट प्रॉपर्टीज कि दूसरा इसका के सेकेंड पॉइंट है कि जो कैमिकल रियक्शनapon होगा इसमें गैस इवाल्व होगी या फिर प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा रेसिपिटेट जानते हैं न कोई भी चीज जो इंसोलूबल हो वो फॉर्मड होगा तीसरी important चीज इसमें new substance different properties के साथ फॉर्म होते हैं सबसे लास्ट पॉइंट है यह जो रियाक्शन होती हैं यह एक प्रिंसिपल फॉलो करते हैं जिसको हम लोग नाम देते हैं पी-ओ-ए-सी का मतलब हो गया प्रिंसिपल ऑफ एटोमिक कंजर्वेशन क्योंकि इसमें एटम्स ना तो फॉर्म्ड होता है ना डिस्ट्रॉइड होता है केवल उसकी बॉंडिंग पैटन्स में चेंज आता है तो यह था आपका कैमिकल रियक्षिंट्थ की डिफिनीशन और क्या-क्या कैरेक्टिर्स्टिक होती अब ज़रबस आगे आते हैं कि59 इक्वेशनिज क्या होती तो व्यक्यवेशन एक्वेशन केमिकल एक्वेशन एक ऐसी तरह की चीज है कि जिसमें हम किसी भी रियक्शन को सिंबलाइज्ड करते हैं या सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं इतमीन अमेथर्ड ओफ रिप्रेजेंटिंग अ केमिकल रियक्शन बाय थे सिंबल अफ एलिमेंट्स एंड फोर्मूला ओफ कंपाउंट्स विच आ इनवालड इन इन इत सो इट इस वेरी इंपोर्टेंट टू नो कि केमिकल इक्वेशन इन शॉर्ट हैंड मैथर्ड कैसे रिप्रेजेंट होती है तो केमिकल इक्वेशन रिप्रेजेंटेशन है रिप्रिजेंटेशन है और इसमें दो चीज़े इनवाल होती है एक तो आपका LHS साइड एक आपका RHS साइड देखो LHS साइड जो होता है यहाँ पर आपको मिलेगा क्या reactant ठीक है आपको यहाँ पर मिलेगा रियाक्टेंट और जो आपका RHS साइड है यहाँ पर आपको मिलेगा प्रोडेक्ट ठीक है दूसरी बात यहाँ पर सबस्टेंस फॉर्म होते है और यह रियाक्शन इरिवरसिबल भी हो सकती है और अगर रिवरसिबल कही जाएगी तो आप रिवरसिबल में ऐसा साइन लगा होगी तीस स्कॉलड डैस रिवरसिबल कि टीकैंद डिस स्कॉल्ल इसी स्कॉल्ड डैस आपके पास like as a example आपके पास एक a product है एक b है not a product reactant उसने बनाया c plus d तो यह आपका हो गया reactant और यह आपका हो गया product ठीक इतनी बात आपको clear हो रही है तो एक तरफ हो गया reactant और एक तरफ हो गया product example के तौर पे अगर हम zinc को h2so4 के साथ react कराते हैं तो मेरे पास आएगा znso4 plus h2 gas evolve हो जाएगी यह आपका product है और यह आपका reactant clear अगर gas evolve होगी तो उसमें sign ऐसे लगेगा heat अगर होगी तो heat देने में आपको sign ऐसे लगेगा चीक अब जो second बाद आती है वह आती है आपकी balancing में balancing के लिए आपके पास lhs और rhs बराबर होना बहुत जरूरी है like as a example अब आप कैसे करों कि इसको बहुत short hand method में बताता हूं कि मांच के मांच के चलो मुझे hcl बनाना है और मैंने hydrogen लिया देखो लेना वही चीज है जो आपको exist करती जो exist करती इस प्लेटफोर्म पे इस नेचर पे और मैंने क्लोरिन लिया बना गया hcl अब इस पर heat and trial method यूश करो heat and trial का मतलब हो गया एक तरफ h है दूसरी तरफ cl है अगर हम left hand side यानि कि यहां देखते हैं और यह rhs है right hand side देखते हैं तो left hand side hydrogen है दो और right hand side hydrogen है one left hand side chlorine है दो और right hand side chlorine है one तो इसका मतलब हमको दोनों को two से multiply करना पड़ेगा multiply हमेशा यहां होता है multiply हमेशा यहां होगा two hcl के साथ अब यह balance हो गई तो इसे कहेंगे balancing clear हो रहें मेरी बाद तो यह सारी चीजें balancing की आपको समझनी पड़ेंगे और इस method को heat and trial method कहा जाता है चिक clear चलिए एक और देख लेते हैं कि अगर हम sodium को वाटर के साथ mix करते हैं कि sodium को वाटर के साथ mix करेंगे तो अगर एने ओएच फॉर्म होगा कि साथ में एच्टू फॉर्म होगी ठीक clear है एने के साथ अगर एस्टू वाटर को लोग मिक्स करेंगे या रियाक्ट करेंगे तो एने ओएच और हैस्टू फॉर्म होगी जिसमें सोडियम इस तरफ सिंगल है इस तरफ भी सिंगल है ठीक है हाइड्रोजन इधर डबल है हाइड्रोजन इधर भी डबल है और सीजन इधर लेकिन हाइड्रोजन इहाँ पर थ्री है ठीक है अब हमको क्या करना पड़ेगा हमें कुछ ऐसी चीज़ करनी है जिससे यह बैलेंस हो जाए तो हाईड्रोजन यहाँ को यहां से कम करना पड़ेगा अब हाइड्रोजन यहां पर दो है हाइड्रोजन कितने हैं दो है अगर यहां पर एक हाइड्रोजन होता तो जाहिर सी बात है सब कुछ सही होता तो हम इसमें हाफ का multiplication करेंगे और half multiplication करने से क्या हुआ यह balance हो दो है अब hydrogen यहां पर 1 है और यह 2 यहां पर भी 2 oxygen 1 oxygen 1 sodium 1 sodium 1 clear balance तो this is called as balancing ठीक आगे बढ़ते हैं अब आगे आपके पास जो चीज आती है वो आती है टाइप्स ऑफ केमिकल रियक्शन और टाइप्स ऑफ केमिकल रियक्शन में अगर मैं देखता हूं तो सबसे पहली जो रियक्शन आएगी वह आपकी आते हैं कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन रियक्शन एक तरह के ऐसी रियक्शन है जिसमें तू या उससे ज़्यादा सबस्टेंस फॉर्म करते हैं छोटे छोटे सिंगल रियक्टेंट फॉर्म करते हैं प्रोड़क्ट लाइक ऐज एग्जेंपिल की आपके पास हो सकता है A+, B हो और वो C फॉर्म कर रहा हो य'ा C नहीं A B फॉर्म कर रहा ह। और में भी हो सकता है A+, B+, C हो तीन हो और वो प्रोड़क्ट ABC फॉर्म कर रहा है चीक तो अगर number of reactant का mine करते हैं और single product बनाते हैं तो वो combination reaction है example के तौर पे अगर मैं कहूं तो इसमें पहले example से पहले आप इस चीज़ को जान लीजिए कि इसमें heat निकलती है यानि कि heat इस reactions में निकलती है heat release होती है heat release हुई इसका मतलब यह exothermic reaction क्या है exothermic clear example के तौर पहला example अगर मैं लूँ पहला example तो मेरे लिए hydrogen plus chlorine वाला ही example आएगा और वह आएगा 2HCl और यह hydrogen और chlorine जब बना तो इसमें साथ में heat भी evolving एक common example के तौर पे आपने घर में चूना देखा होगा जब कभी आपके घर में पोताई होती है या पेंटिंग होती है तो इस चूने की पोताई हो रही है तो उस चूने की पोताई में आपके पास जो चूना यूज किया जाता है उसको हम लोग solid के रूप में लेते हैं उसका नाम हम लोग कहते हैं जो हम खरीदे लेकिन जैसे ही हम उसमें water मिला देते हैं जिसको हम लोग liquid कहते हैं तो वह एक तरह का चूना गीला कर देता है और जो गीला चूना होता है वह caoh का hold twice यानि की slagged lime होता है लेकिन आपने देखा होगा जिस container में वह चूना पानी के साथ mix कर रहा होता हूँ हीट जरूर इवाल्व हो रहे है ठीक है नंबर second example मैं आपको देता हूँ आप coal को जला लो coal जिसमें क्या होता है कार्बन होता है और वो जब oxygen के संपर्क में आता है तो carbon dioxide gas बना देता है लेकिन साथ में heat भी तो निकल लई है भाई कोईला जल ला है तो heat निकलेगी न इसी तरह अगर मैं तीसरा है लूँ आपके पास तो आप ले लो मिथेन और उसको hcl से redact कराओ तो nh4cl बना देगा आपका ठीक एक और एक्जमपल आप एसो टू ले लो एसो टू ले लो और उसको oxygen के साथ mix करो अब आप oxygen के साथ mix करोगे तो एसो थ्री फॉर्म करेगा एसो थ्री फॉर्म करेगा चलो बैलेंस कर लेते हैं टू एसो टू और टू एसो थ्री फॉर्म करेगा यानि कि जो सल्फर टायोकसाइड है वह oxygen के साथ combine होके सल्फर ट्रायोकसाइड बनाए ठीक और यहां पर अमोनिया कंबाइन किया था आपका हाइड्रो क्लोरिक एसिट के साथ तो जो प्रोटेक्ट बनाया एनस फोर सी एल अमोनियम क्लोराइट यह भी एक कॉमिनेशन रियक्शन प्लस आप जड़ा हीट का evolution देख लो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसे एक्जोथर्मिक reaction होती है एक्जोथर्मिक तो अगर मैं एक्जोथर्मिक reaction के बारे में बोलू तो जिसमें heat निकल लई हो जैसे मैंने carbon और oxygen का आपको बताया तो heat निकली वो हो गया एक्जोथर्मिक लेकिन अगर मैं दूसरे reaction पर जाओं जो की आपका decomposition reaction है decomposition reaction एक तरह का reaction जिसमें energy निकलती नहीं है energy हमें देनी पड़ती और energy हम देंगे कहां से heat करके यानि कि इसमें सारा का सारा element heat देना पड़ता है इसलिए इसको हम लोग कहते हैं endothermic reaction बहुत समझ में आ रही है एक और नाम से इसको अगर हम देखें तो हम इसको बुला सकते हैं decomposition reaction और जो पहले exothermic ते उसको हम combustion reaction कह सकते हैं ठीक है अब जड़ा equation की बात करें तो एक पहला example मैं आपको दे रहा हूं आप calcium carbonate यानि की limestone का एक formula देखो limestone limestone जब तूटता है heat दी गई उसे heat दी गई तो ये बनाता है c a o y quick lime याद हुआ limestone आपको मिल जाएगा पत्रों पहाडों में उसी से बनता है और प्लस निकलेगी इसमें carbon dioxide तो heat यहाँ पर क्या हो रही है evolve हो रही है दूसरा example आप देख लो तो pbno3 का मैं देख लेता हूं pbno3 यानि की lid nitrate जिसको हम नाम क्या देते हैं lid लिड नाइट्रेट अब मैं अगर इसको आगे बढ़ाऊ लिड नाइट्रेट का रियाक्शन कराता हूं एक strong heat decomposes कराता हूं तो इससे जो भी चीज निकलेगी एक तो निकलेगा पीबी यो लिड ऑक्साइट प्लस अनो टू नाइट्रोजन टाय ऑक्साइड जो की एक ब्राउन गैस है जिसको ब्राउन वैपर कहते हैं रेडिस ब्राउन होती है प्लस ऑक्सीजन जो की कलर लेस गैस है वो निकलेगी एक अब बैलेंसिंग की तोर पर एक लूँ तो यह इसको कर लो कोई दिक्कत नहीं थर्ड इग्जैंपल के तौर पर मैं लूँ तो एफी एसो फोर का ले लो आप फैरस सल्फेट यह जब टूटेगा हीट दी जाएगी तो बनाएगा एफी टू ओ थ्री फैरिक ऑक्साइड प्लस सल्फर ऑक्साइड सल्फर डाई निकालेगा यह तीन चीज़े निकालेगा अभी डिकंपोजीशन रियक्शन देखो दो तरीके की होती है एक होती है एलेक्ट्रोलिसिस एलेक्ट्रोलिसिस का मतलब होता है कि एक ऐसी प्रोसेस डिकंपोजीशन ऑफ कंपाउंड की मोल्टन स्टेट में जिसमें हम एलेक्ट तो है लेकिन electrolysis केबल हो सकती है पहली चीज है requirement की वह जो भी चीज पर हो रही हो मोल्टेन स्टेट पर हो कि दूसरा एक्वास हो एक्वास का मतलब भी गीला ही होता है तो अगर उस तोर पर मैं देखूं कि एक्वास हो और उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हो तो आप अगर मैं एलेक्रिक करेंट देता हूं तो वाटर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तूटेगा दूसरे तोर पर आप एल्टू ओ थ्री को देखो अलुमिनियम ऑक्साइट इसको इलेक्ट्रोलिसिस कराओ अलेक्ट्रोलिसिस कराओ तो यह आपका अलुमिनियम देगा साथ में ऑक्सीजन देगा अब मैं इसको बैलेंस कर लेता हूं वह अलग मैटर है लेकिन अलुमिनियम और ऑक्सीजन देगा एक गैस दूसरा रियक्षिन जो होता है वो होता है फोटो कैमिकल दूसरा रियक्षिन होगा आपका फोटो कैमिकल फोटो कैमिकल का मतलब जिसमें लाइट यूज हो रही है अब लाइट यूज हो रही है तो जाहिर सी बात है लाइट की एनरजी लगेगी एक्जाम्पल के तौर पे आप हीट दे रहे हो तो एक पहला सबसे बड़ी है एक्जाम्पल है एजी सी एल जिसको हम लोग सिल्वर क्लोराइट कहते हैं और यह डिकंपोज होता है लाइट की प्रेजन्स में यानि कि इसको सनलाइट दो या कोई बल्ब भी जला दोगे तो यह सिल्वर अलग हो जाएगा वाइट कलर और प्लस चल्वर गैस जो एलो कलर की होती है वो निकाल लिए तो सिल्वर प्रोराइट ग्रे सिल्वर में चेंज हो जाता है यह बल्ब होता है और यह ग्रे हो जाएगा ठीक है दूसरा एक्जैम्पल आप इसी सिल्वर का देख लो शिल्वर ब्रोमाइट फिर से आप उसको सिल्वर क्या प्लस ब्रोमीन अलग से निकाल देगा कि अब आते हैं नेक्स चांस फर यह को फोटो सेंस्जै今日 में आपका क्या होता है आप फोटो सेंसे दञी कार्बं डॉप साइड होती है सिक्सक्ष क्रब्न डॉपसाइड की मालुपार के मॉलीक्यूल होते हैं प्रिसनल बनता है स्टार्ट बनता है सी शिक्स स्टॉल वह सिक्स प्लस साथ में क्या बनता है शिक्स ऑक्सिजन के मॉलिक्यूल बनते हैं चीक तो यह आपका सिस्टम है अब जो थर्ड रियक्शन आती है वह आती है डिस्प्लेस्मेंट का मतलब होता है कि मान के चलो एक रियक्शन है जिसमें डबल एलिमेंट्स हो एक सिंगल है अगर यह ज्यादा रियक्टिव है बी से तो यह जगह चेंज करवा देगा बी की और बन जाएगा एसी के साथ जॉइन होके और बी को अलग कर देगा एक्जाम्पल के तौर पर सबसे इजी एक्जाम्पल है कॉपर सी यू एसो फोर प्लस जिंक को उसके साथ मिक्स करा दो तो यह बनेगा प्लस एमजी मिक्स कराओगे तो एमजी एसो फोर प्लस सी यू एक और देखते हैं इसको आफ एलुमीनियम के साथ करा दो तो यह आपको बनाएगा एल सी यल थ्री प्लस सी यू आप यह रियक्टिविटी सीरीज पर डिपेंड करता जैसे पोटेशियम उससे सबसे जादा रियक्टिव है पोटेशियम फिर उसके बाद सोडियम फिर कैलसियम फिर आएगा आपका मैगनीशियम फिर आएगा एलुमीनियम फिर आएगा जिंक फिर आएगा एफ ए फिर आएगा एच फिर आएगा सी यू फिर आएगा एजी फिर हुआ है अगर copper से zinc कराऊओगे तो zinc ज्यादा reactive है और copper रहे है तो जगे चैइन्ज हो जाएगी है hydrogen को भी करा दोगे न copper से तो तो अब भी जगे चैइन्ज हो ही जाएगी कि यह कुछ ऐसी चीजे हैं जिसको आप समझना चाहोगे तो समझ में आएगी कि आप जगे चेंज करवा सकते हुं अपने से जाधा रियाक्टिव अपने से जाधा रियाक्टिव चीज को यूज करके ज़िक अब बात आएगी डबल डबल डिस्प्लेस्मेंट का सीधा सीधा फंडा दो एलिमेंट हैं और दोनों एलिमेंट अपनी जगह चेंज करेंगे एक बनाएगा एक तो आपका यह हो गया दूसरा एक्जेंपल ले लेते हैं दूसरा एक्जेंपल अगर हम ले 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 तो एजी एनो थी का ले लो एजी एनो 3 के साथ आप एने सीएल का मिक्स्चर कर रहा हो तो एजी सीएल बन जाएगा मतलब सिल्वर ख्लॉराइट प्लस एने एनो 3 सोडियम नाइटराइट तो इस तरह के रियक्शन होते हैं इसको हम लोग कहते हैं डबल डिस्प्लेस्मेंट यानि कि डिस्प्लेस्ट किया डबल नेक्स है ऑक्सीडेशन रियक्शन देखो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है और रियक्शन का मतलब होता है और जब यह दोनों चीज़े आती हैं तो इसको हम लोग कहते हैं रिड्यक्शन रिट मतलब रिडक्शन और ऑक्स मतलब उक्सीडेशन जब एक ही में दोनों चीज़े अ अब Aegeंट के अबारे में रिमूब हाइड्रोजन फ्राउंद सबस्टेंस अब इसको एक्जाम्पल के तौर पर देख लो एक्जाम्पल के तौर पर मैं देखूंँ अगर तो सी यू ओ को अगर मैं हाइड्रोजन के साथ मिक्स कराऊंगा तो कॉपर प्लस वोटर बनता है अब यहां पर ध्यान से माइनस हुआ तो यह रिदियूस हुआ और यह खुद है औक्सिडाइजिंग एजेंट दूसरा यहां से हाइड्रोजन गेन हुआ है कि यहां पर ओक्सिडेशन हुआ है यानि कि oxygen का addition हुआ है तो यह खुद है reducing agent ठीक तो cuo है आपका oxidizing agent और यह है आपका reducing agent इतनी बात clear दूसरा example आप देख लो मैं आपको दूसरा example दिखाता हूं MnO2 को एगर हम HCl के साथ mix करेंगे तो यह बनेगा MnCl2 plus Cl2 plus H2 अब यहां पर जो HCl है यहां पर hydrogen चला गया तो यह खुद हो रहा है hydrogen चला गया तो यह खुद में हो रहा है reduce चला गया तो खुद में reduce हो रहा और यह क्या हो गया oxidizing और जो दूसरा है MnO2 उसमें MnCl2 इसमें reduction हुआ है इसमें removal of oxygen हुआ और यह खुद क्या हुआ reduce ठीक है तो यहां पर MnO2 आपका reduce हुआ है और वो खुद एक oxidizing agent है और HCl oxidize हुआ है तो यह reducing agent है यह कुछ आपके examples थे जो आपको समझाने थे और हाला कि मुझे ऐसा लगता है कि आप यह सारी reduction का जो सबसे बड़ा एक nature में खेल होता है वो oxidation का है rust लगना जिसको हम लोग रस्टिंग कहते हैं और वो रस्ट जिसको हम लोग corrosion कहते हैं भाई यह लगती कैसे मालो आईरन है आईरन के साथ oxygen मिली और कुछ water के molecules xh2o मुझे नहीं पता कितने molecules xh2o तो जो formula बनेगा वो fe2o3 into xh2o का बनेगा hydrate ferric oxide और इसी को जंग कहते हैं यहां पर oxidation हो रहा है अब इससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं पेंटिंग कर देते हैं इसके उपर एक दूसरी चीज आती है जिसको हम लोग कहते हैं रैंसीडिटी रैंसीडिटी का मतलब होता है कि oxidation फूड में हो जाना उससे फूड खराब हो जाता है इसे और इसको बचाने के लिए हम एंटि ऑक्सिडेंट्स यूज करते हैं एंटि ऑक्सिडेंट्स में जैसे आपके पास इस तरह की चीज़ें हम लोग एंटी ऑक्सिडेंट पर यूज करते हैं वो खुद ऑक्सिडाइज हो जाती है बजाए फैट्स और ओयल्स के होने के यानि कि अपने उपर ले लेती हैं साराबहल या फिर क्या करते हैं आपने शेट खाया एगा ंंकल चिप्स में आपने मौसली देखा होगा ॉसमें गैस भरी थे वह होती हैं वह इसलिए क्योंकि अगर ऑक्सीजन गैस बाहर से अगर उसमें ृस hours यहीं तो वह रियक्यार नि में रखो या एयर टाइट कंटेनर में रखो तो यह था आपका यह वाला टॉपिक और जो है इतना ही है अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब कि समझेगा और यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है थैंक यू